गुड मॉर्मिंग हम थर्ड यूनिट में राजा रवी वर्मा भारतिय कलाकर राजा रवी वर्मा के बारे में पढ़ रहे थे पिछले वीडियो में मैंने आपको पताया था कि राजा रवी वर्मा का जनम कहा हुआ उन्होंने किस प्रकार कला की शिक्षा प्रारंबिक शिक्षा गैयर गराण की और किस तरह उनका रुझान तैल चित्रों की तरफ से हुआ राजा रवी वर्मा एक ऐसे कलाकार थे जो किली मनूर से निकल कर त्रावन पौर पहुंच कर वियना की चितर प्रदरश्ची में स्वान प्रदर्ख हांसिल करते हैं 19 सदी की योरोपिय इथार्थ वजी शैली में वह ऐसी दक्ष तक के साथ काम करते हैं कि समुचा कला जकत अभी बूत रहे जाता है इससे भी उलेकन ये बात तो यह है कि उन्होंने कला के लिए किसी भी संस्थान से अकादमिक शिक्रा करहन नहीं की वे पूरी तरह आत्म दिक्षित कलाकार थे जबकि वो जल रंगों से उतने परिचित नहीं थे और तैल रंगों का वे पारत में पहली बार इस्तिमान कर रहे थे उन्होंने वीना वजाती हुए एक बारती इस्तिरी का चितरांकन किया था रंग की स्पेस क्रियेटिविटी प्रापर्टी का जो इस्तिमाल उन्होंने किया है वे किसी भी यूरोपियन महत्वाकांशी चितरे के लिए इर्शय का कारण बन सकता है राजा रवी वर्मा जनम से ही राजा नहीं थे लेकिन उन्हें उनकी अद्भूत प्रतीबार नियान तथा राजा बना ही दिया हारा की वेहत सुरूची संपन परिवार सी जनमे थे जहां साहीतर कलाग को अत्यन परिश्क्रत समझकर अभी जीत माना जाता था मा, उमा, अमा, तता, पिता, इजूमा, बिल, नील, कांतर, भटा चाहरे की भट्टी पात्र की संथान राजा रवी वर्मा की प्रतीबा को पहचान पहली बार उनके चाचा ने की और इसलिए चाचा जो है उनको अनिक चित्रकारों के पास ले गए उनको कला की शिक्षा दिलाने का उन्होंने उनके चाचा के ही प्रयासों का परिणाम है कि वो आज इतने बड़े आर्टिस बन कर हमारे समक्ष आए राजा रभी वर्मा के लिए प्रारंबिक समय कठिंता का समय था क्योंकि एक और तो जहां उन्हें जलरंग जैसे माध्यम में दक्षिता हासिल करनी थी वहीं दूसरी और रेखांकन के साथ शास्त्रिय पख्ष का भी प्रयाप्त अध्यन करना था उन्होंने चित्रों को समझने के लिए रंग और शब्दोनों को मर्म को जानने के लिए उन्होंने संगीत के स्वरों को समझा कतक कली की कई मुद्राओं को उन्होंने कलाकार की रस्टी से आत्मसाथ किया इसी बीच एक दिन मदरास के एक अखबार में तैल रंग का एक विग्यापन चपा यह माद्यम उनके लिए नितांद परिचित और चुनोती पून था राचा रवी वर्मा ने यूवा वतीजे के लिए तैल रंगों को उपलब कराया लेकिन दिक्कत यह थी कि वे उनके इस्तेमाल से नितांद अन्यभिक थे लेकिन दीरे दीरे वे विदेशी चित्रकार थियोडो जेंसन को देखकर काम करना सीख गय वे कहते थे कि चित्र बनाना और चित्र को समझना दोनों अलग अलग चीज़े है आता किसी भी चित्र को बनाने के पीछे उसका गहन अध्यन होना आवश्चक है लाड हर्डबर्ड राजर रवी वर्मा के काम से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने उनकी चित्र कृतियों को अंतराश्टिय कला प्रदर्शनी में इस परदा के लिए भीजा जहां उन्हें स्वान पदक मिला अगर ये स्वान पदक मिलते ही कला जगत का सारा प्रदर्शे ही उनके लिए बदल गया ये उनकी ख्याती का ही सूफल रहा कि डूक आफ बंकिंगम ने राजर रवी वर्मा द्वारा महा कवी कालीदास के चर्चित महा कावे शाकुंतलम की नाइका को ध्यान में रखकर बनाई गई चित्रकृती शाकुंतला खरीदी तब के समय में उसका मुले पचास सजार अदा किया ये वे कालखन था जब आपनी विशक सत्त किवरूद एक दीमी लपट सारे देश में जल रही थी क्योंकि भारतियों को लग रहाता है वे ब्रिटिश सामरज जबात के सिकंजे में फसकर अपनी इस अस मीता खो रहे हैं भारत की भाव्या और विराड परंपरा पर वक्त की दूल जमती जा रही थी निश्य ही उने उनकी तलाश पर सुफ मूर कर ही पीछे देखा जा सकता है इसलिए निकट अतीद के उतकनन को उन्होंने इरादतन रद करते हुए सुदूर अतीद या कहीं कि पवित्र की तरफ अग्रसर होना तेह किया क्योंकि विराट और वैविद्य भर ही शेश था जो उर्जा देने के विकल्प की तरह सामने था शार यह वही दौन था जिसने राजा रवी वर्मा को अपने चित्रों के विश्य को निर्दारित करने में एक बड़ी निर्णायक भूमी का अदा की उन्होंने संस्कृत नाट को गीत कोविन और रस मंजरी की मदद ली और यॉर्पिय न्यू क्लासिकल रियलिस्म की संभावना का दोखन करते हुए भारतिय पुरा कताओं और देवी देवतों का चित्रन प्रारम किया राजा रवी वर्मा ने अज संक्य देवी देवतों के चित्र बनाए है जो बाद में भी कलंडरों में आप देखते हैं कि वो बहुत यूज किये जाते थे बलकि पुराने कलंडर हम देखते हैं उन सब में हमें राजा रवी वर्मा की ही पेंटिंग्स देखने को मिलेंगी वो जो देवी देवतों की चित्र बनाते थे वे उनकी देव इस्त्रियों की काया जो होती थी कुछ प्रत्थुल होती थी याने कुछ भरी-भरी सी होती थी नतीजन में खास किस्म की इस्त्रियों के रूप में जानी जाने लगी जो पूज़ा से अधिक रूप विश्टतत का भाव लिये होती थी ऐसा माना जाता था ऐसे बहुत सरे लोगों ने उनका अलोचना की कि जो उनकी इस्त्रियां है जैसे वो रामायन का या महा भारत का या वो किसी देवी का चित्र बना रहे हैं तो वे एक देवी न लगतर एक बहुत सौंदरे मही इस्त्री जादा लगती थी उनको उनकी जो तुलना थी वो विदेशी इस्त्री की तुलना से की विदेशी चित्रकार जैसी इस्त्रियों बनाते थे वैसी ही उनको उनकी चित्रों की इस्त्रियों के लिए कहा जाने लगा था लेकिन फिर भी कहना ना होगा कि पुरा कथाओं और देवी देवताओं का चितरन आसान नहीं था क्योंकि उनके आभूशन उनके वस्त्र विन्यास उसके साथ ही उस परिवेश उस काल को समाहित करना उस काल को चितरित करना जो उन्हों जिसका कोई प्रतक्ष साक्ष नहीं था राजा रवी वर्मने महारास्टिय नौगज की साड़ी को देवियों के परिधान बनाया तब भी ततकालीन कला आलोचकों ने उनकी बहुत निंदा की इस साड़ी के साथ चितरन में ऐसी स्थानेता आ रही है जिसे मिथकिये पात्रों और चरित्रों की भौवलिक्ता ही संदिक्त और संकत ग्रस्त होने लगी थी उनकी आलोशना से घबरा कर उनके चितरों के बारे में ऐसा कहा जाने लगा था राजा रवी वर्मा ने वसं सेन नामक चितर में नौगजवाली साड़ी को पहली बार ऐसा रूप दे दिया कि दीरे दीरे वे भारतिये इस्तरी की सर्व देशिये पोशाग बन गई बाद में इसी उल्टे पल्ले वाली साड़ी को रविद नाट टैगौर की भावी ग्यान नंदिनी ने पहन कर सर्व सिक्रती बना दिया बहराल साड़ी लपेटने की इस शैली ने की परंपरा को समकालीन तप्रदान की और आज भी वे भारतिये इस्तरी के अविजात्य परिदान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती है राजा रवी वर्मा सुबह चार बच्चे उठकर अपने चित्र बनाते थे प्रकाश और चाया के शुक्ष्व अध्यान और आकलन के लिए ये समय उन्हें सरवादिक उप्युक्त लगता था इसमें अंधेरे की विदाई और उजाले की दवे पाओ आमध हुआ करती थी एक जो उजियाला होता तरह वह जो उनके रंगों में दिखाए देता है उसका जो शूफयाना पन होता है वो उनके जो रंगों में दिखाए देता है वो अभूत पूर है जैसे कि आप ये देखे सामने आपके चितर प्रदर्शीत दम्यन्ती कितनी सुहभाविक्ता से दोनों इस्तियां अपनी बातचीत में लिप्त है और उनकी साड़ी का एक एक सल अब महसूस कर सकते हैं कि जैसे मानो औरीजनली उन्होंने इन साड़ीयों को पहन कर फोटो खिचवारियों बहुत ही यथार्त वादी चितरकार थे राजा रवी वर्मा जिन्होंने अपनी कलम को साध लिया था भारती एक कला जगत में उनकी कृतियां धीरे धीरे अमर होती जा रहे थी उन्होंने शांतनू, मतस्य गंदा, नल्दमेंती, श्री कृष्न देवकी, अरजन सुबद्रा और विश्वानी तरमें का जैसे चितर बनाए उन्होंने इस्त्री देखा भारती एक कला जगत दाचे में डाल कर उन्होंने उसे प्रस्तुत किया उन्होंने अपने छोटे बाई के साथ उत्तर भारत की सांस्क्रितिक यात्रा की ताकि वो सांस्क्रितिक और भूगलिक समग्रता को पूरी तरह आत्मसाथ कर सके अब ततकाल बाद में इस यात्रा के ततकाल बाद में उन्होंने अपनी चितर कृतियों में बूधर रश्चे भी चितरित करना यानि लैंस्केप भी चितरित करना प्रारम भी किया बहराल चितर में प्रस्पूव लैंस्केप बनाए गिये थे वे उनके पहले उनके ब्रदर अनुझ ऐसा काम किया करते थे इसके पश्च उन्होंने मादव राज के जरिये राजर रवी वर्मा